जोहार। सबसे बड़ी बात ये आ जाती है कि पाकिस्तान शब्द आया कहां से? तो जिसने कहा था सारे जहां से अच्छा हिंदोस्तां हमारा, उस व्यक्ति का नाम है मोहम्मद इकबाल। नाम क्या है? मोहम्मद इकबाल। मोहम्मद इकबाल ने भारत के संदर्भ में या यूं कहो कि राष्ट्रीयता के संदर्भ में बहुत बड़ी बात कही थी कि सारे जहां से अच्छा हिंदोस्तां हमारा। लेकिन वही मोहम्मद इकबाल आगे चल करके एक बात और कहा कि हिंदू और मुस्लिम, हिंदू और मुस्लिम दो धर्म नहीं है, दो धर्म नहीं है, दो देश है। बात समझ में आया? कहने का उसका मतलब था कि हिंदुओं के लिए एक अलग देश हो और मुसलमानों के लिए एक अलग देश हो, कभी भी ये दोनों एक साथ रह नहीं सकते। तो यहीं से पहली बार द्विराष्ट्र होने का सिद्धांत जन्मा। मतलब द्विराष्ट्रीयता के सिद्धांत का जनक हो गया कौन? मोहम्मद इकबाल। नहीं तो सब चिल्लाता है मोहम्मद अली जिन्ना, मोहम्मद अली जिन्ना, बिल्कुल ऐसा नहीं है। तो द्विराष्ट्रीयता के सिद्धांत का जनक हो गया कौन? मोहम्मद इकबाल। तो उसने खाली ये कहा कि मुसलमान के लिए एक अलग देश हो, उसने यह नहीं कहा कि मुसलमान के लिए जो देश हो उसका क्या नाम है, उसने ये नहीं कहा। तो मुसलमान के लिए जो देश हो उसका नाम रखा रहमत अली चौधरी ने। क्या नाम बोल रहे हैं? रहमत अली चौधरी। ये वो रहमत अली चौधरी है जिसने सबसे पहले कहा कि उस देश का नाम पाकिस्तान हो। पाकिस्तान क्यों हो? क्योंकि प फॉर पंजाब, प फॉर पंजाब, कि उसको पंजाब चाहिए, उसका पहला अक्षर पंजाब का प लिया। उसको कश्मीर चाहिए, इसका पहला अक्षर क लिया। उसको सिंध चाहिए, जो उसका पहला अक्षर स लिया। और उसको बलूचिस्तान चाहिए, उसका अंतिम दो अक्षर तान लिया, और इन्हीं शब्दों के मेल से बना वर्ड पाकिस्तान। फिर आया तो पाकिस्तान शब्द किसने दिया? रहमत अली चौधरी ने। मुसलमान के लिए एक अलग देश हो, ये विचारधारा किसने दिया? तो मोहम्मद इकबाल ने। अब है कि इस पाकिस्तान की मांग किसने किया? तो इस पाकिस्तान की मांग मोहम्मद अली जिन्ना ने किया था 23 मार्च 1940 को लॉर्ड लिनलिथगो के समय में। किसके समय में? लॉर्ड लिनलिथगो के समय में। लॉर्ड लिनलिथगो के समय में किसने किया था? मोहम्मद अली जिन्ना। आप देख लो 1940 में मांग किया, 23 मार्च 1940 को किया, कहीं लिखा हुआ होगा, यहां 22 लिखा है, 23 कर दो। 23 मार्च 1940 को पाकिस्तान की मांग किया, मोहम्मद अली जिन्ना ने किया, लॉर्ड लिनलिथगो में किया। लाहौर अधिवेशन में जिन्ना की अध्यक्षता में 23 मार्च 1940 को एक अलग राष्ट्र पाकिस्तान की मांग के प्रस्ताव को पारित किया गया।
समझ में आ गया? कौन अधिवेशन में? लाहौर अधिवेशन। द्विराष्ट्रीयता का सिद्धांत का जनक कौन है? तो मोहम्मद इकबाल। देख रहे हो ना, 1930 में मुस्लिम लीग के इलाहाबाद अधिवेशन में मोहम्मद इकबाल ने सबसे पहले पृथक मुस्लिम देश की मांग की स्थापना की बात कही। पाकिस्तान शब्द 1933 में आया है। कब आया है? रहमत अली ने दिया है, जो कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय का छात्र था। पाकिस्तान की मांग का प्रस्ताव खलीकुज्जाम ने तैयार किया था कि हम लोगों को मांगना है, वो डो-, डोजियर बनता है कि जाएंगे एक ही चीज खाली ये नहीं कहेंगे हमरा पाकिस्तान दे, पाकिस्तान दे, और क्या क्या मांगे हैं मुसलमानों की, मुस्लिम हितों की, वो पूरा डोजियर तैयार किया था किसने? खलीकुज्जाम ने। तो द्विराष्ट्रता के सिद्धांत का जनक कौन हो गया? मोहम्मद इकबाल। पाकिस्तान शब्द किसने दिया? रहमत अली चौधरी ने। कब दिया है? तो 1933 में। कब दिया है? 1933 में। और इसका ये जो तैयार किया प्रस्ताव पाकिस्तान की मांग का, वो प्रस्ताव तैयार किया था किसने? खलीकुज्जाम ने। और पाकिस्तान की मांग किया था मोहम्मद अली जिन्ना ने। कब? 23 मार्च 1940 को। किसके समय में? लॉर्ड लिनलिथगो के समय। उम्मीद है पूरी बात समझ में आ गई होगी। हाँ या ना? वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना कभी ना भूलें।